वाह ओ भाई वाह, मेरे ये गीत याद रखना, कभी अलविदा ना कहना। तो Xiaomi ने लॉन्च कर दिया है चाइना में 13 pro। 12 Pro super flop रहा, दुबई में भी इवन इंडिया में भी लॉन्च हुआ था, वो हर जगह में फ्लॉप रहा, प्राइसिंग बहुत ज़्यादा थी। इवन दुबई में तो अब 2500 दिरहम से भी नीचे हो गया है, साढ़े तीन हज़ार दिरहम के आसपास लॉन्च किया था। अब चाइना में 13 pro आ गया है। 12S ultra, मुझे अल्ट्रा सीरीज थोड़ी अच्छी लगती है Xiaomi की, वो कहीं पर लॉन्च ही नहीं करते क्योंकि प्रो से भी बहुत ज़्यादा महंगा होता है अल्ट्रा, शायद वो प्राइसिंग करके इंडिया में दुबई में नहीं लॉन्च होता है। 12S ultra अभी तक कहीं पर लॉन्च नहीं हुआ, लेकिन चाइना में प्रो 13 pro भी लॉन्च हो चुका है। प्राइसिंग दोस्तों आपकी स्क्रीन में यहाँ पर आ रही होगी, बहुत ज़्यादा महंगा, इवन तो चाइना में इसको बहुत ज़्यादा महंगा लॉन्च किया गया।
प्राइसिंग दोस्तों
आप देखिए कि दुबई में, इंडिया में जब लॉन्च होगा, अगर होगा तो कितना ज़्यादा महंगा होगा। तो लग रहा है ये भी फ्लॉप होने की कैटेगरी में जाहिर है। चलो हम इसको करते हैं अनबॉक्स, रिव्यू करते हैं, कैमरा टेस्ट करते हैं ऐसी ऐसी जगहों में। जनता लाइक तो बनता, लाल काला क्यों नहीं करते, लाल को काला बनता। टिपिकल बॉक्स है दोस्तों Xiaomi 13 Pro का, जो लास्ट जैसे 11 Pro और 12 Pro जो आया था, 13 Pro and co engineered with Leica, Leica या लाइका जो भी है। साइड में दोस्तों branding, same branding, back side में कुछ भी नहीं। कौन सा वेरिएंट है हमारा, कैमरा कर ले focus, camera focus. Xiaomi 13 Pro, मक्खी मच्छर, बारह G B RAM and two fifty six G B का स्टोरेज, ये वाला वेरिएंट हमारे पास है। तो, तो ये मिड वेरिएंट, वेरिएंट है, इसका आठ जी बी रैम वाला वेरिएंट भी आया है चाइना में, बट वो हमको नहीं मिल पाया। तो क्या बोलेंगे हम, ten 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 ten. क्या बात है भाई, क्या बात है। Xiaomi एक बॉक्स के अंदर। अब यहाँ पर हमारा device निकालते हैं इसको बाहर, वाइट वाइट रैपर से रिमूव। ओ भाई वाह, हमारे वाव को थोड़ा सा ये स्टिकर तंग करता हुआ, स्टिकर को रिमूव करते हैं। हाँ, ओ भाई वाह, एकदम से सिरामिक, सिरामिक जैसी फील आ रही है और बहुत बल्कि है दोस्तों, हैवी है। यही मुझे थोड़ा तकलीफ रहती है कि जो थोड़े Flagship होते हैं वो काफ़ी बल्कि, काफ़ी हैवी होते हैं। एंड ये साइड में दोस्तों बॉक्सी नहीं है। Xiaomi 13 जो आया है चाइना में, ये 13 pro है। 13 जो आया है वो बॉक्सी है आईफोन जैसे, लेकिन ये एक नॉर्मल डिज़ाइन जैसे Xiaomi कर रहा है अपने 12 Pro के साथ, अल्ट्रा के साथ वगैरह वगैरह, वैसे ही है कुछ। तो स्टार्ट करते हैं हम। हल्का सा वाइब्रेट आया, आया आया आया, अभी आया, नहीं आया, अभी आया, और ये आया मी का लोगो। एक मिनट को साइड में रख देते हैं और बॉक्स कंटेंट की बात करते हैं। अडेप्टर दोस्तों यहाँ पर 64 नहीं, ये थोड़ा अजीब बात है क्योंकि लास्ट जितने भी Flagship launch किए हैं Xiaomi ने तो 64 का ही अडेप्टर दिया है, लेकिन यहाँ पर 120 वाट्स का काफ़ी छोटा हो गया दोस्तों। जब नया नया 120 वाट्स अडेप्टर आया था तो काफ़ी बड़ा और काफ़ी ज़्यादा हैवी था। तो अभी टाइम के साथ अब ये सिक्सटी, 64 का जैसे अडेप्टर होता है ना दोस्तों, कंप्लीट उस साइज में और वेट भी उसका ही हो गया है। 120 वाट्स का साइज भी 164 जैसा हो गया और वेट भी। तो ये पता नहीं अच्छी बात है कि ये बुरी बात है, ये अब तो चार्जिंग स्पीड अच्छी होनी चाहिए, बाकी वेट जैसा भी हो। और ये type A to type C की केबल दी जाती है, सिम पिन आती है दोस्तों इस बॉक्स के अंदर। एंड, uh, केस में कोई चेंजेस नहीं कर रहा है Xiaomi flagship अपने डिवाइसेस में भी। दोस्तों ये डिवाइस काफ़ी महंगा है और उसके बाद भी केस में कोई इम्प्रूव नहीं है। फिजिकल ओवरव्यू की दोस्तों बात करें, सिरामिक, सिरामिक सा वाइट कलर है पीछे और तीन कैमरे दिए गए हैं 50-50 मेगापिक्सल वाले, लाइका को पीछे मेंशन किया गया है। साइड में वॉल्यूम अप एंड डाउन और पावर ऑन ऑफ का बटन है। ऑफकोर्स ये Flagship है तो पावर, क्या बोलते हैं, फिंगरप्रिंट इन डिस्प्ले ही होने वाला है, ऑफकोर्स वाली बात है। नीचे यहाँ पर ड्यूल सिम की एक ट्रे मिलती है, टाइप सी की कनेक्टिविटी, माइक्रोफोन, स्पीकर ग्रिल और इस साइड में चकाचक सिर्फ एंटीना लाइन्स है और दोस्तों कुछ भी नहीं है। ऊपर के साइड में आईआर ब्लास्टर दिया गया है, माइक्रोफोन दिया गया है, काफी सारे दोस्तों यहाँ पर माइक्रोफोन दिए गए हैं। चाइना से भी इंपोर्ट करते हैं तो कंप्लीट आपको गूगल का सपोर्ट मिलेगा। बल्कि ये दोस्तों वेट टेस्ट सबसे पहले करना चाहूंगा मैं, उसके बाद दोनों साइड से ऑफकोर्स जो रीत चलती आई है Xiaomi की प्रो सीरीज में, तो यहाँ पर दोनों साइड से कर्व स्क्रीन है। हम अगर बेजल देखें, बेजल की दोस्तों बात करें यहाँ पर, तो साइड का बेजल ये यहाँ पर जो आप देख सकते हैं साइड का बेजल बहुत ही लाइट नजर आता है। साइड के बेजल मैं कहूँगा बहुत ही लाइट है कर्व स्क्रीन की वजह से। नीचे का बेजल थोड़ा सा ऊपर लग रहा है, थोड़ा और नीचे होता है। एंड ऊपर का बेजल और स्पेशली जो कट ऑफ है, ये कट ऑफ जो है ये थोड़ा ज़्यादा है, बेजल थोड़े थोड़े हमको फील हो रहे हैं। अब दोस्तों वेट टेस्ट करेंगे हम यहाँ पर।
ओ भाई, मैंने कहा ना बल्कि होते हैं Xiaomi के Flagship तो दोस्तों काफ़ी बल्कि होते हैं। 234 ये काफ़ी ज़्यादा वेट है दोस्तों। कम से कम कम से कम इसको 210 220 ग्राम होना चाहिए था, तो बल्कि काफ़ी ज़्यादा है। अब दोस्तों ये पहली सीरीज कहूँगा मैं यहाँ पर जो MIUI 14 के साथ आई है Xiaomi की पहली, ये 13 Pro and 13 यहाँ पर MIUI 14 में आया है। और इस तरीके से कलरफुल 14 का लोगो दिया जाता है। उसके बाद ऑल स्पेस में चले तो बारह जी बी की रैम है, तीन जी बी एक्सपेंड कर सकते हो आप। एंड्रॉयड वर्जन यहाँ पर 13 चल रहा है। स्क्रीन का साइज दोस्तों यहाँ पर 6.73 इंच का दिया गया है, एक 2K डिस्प्ले है। यहाँ पर LTPO OLED ये डिस्प्ले है, डिस्प्ले कमाल का है। Xiaomi के दोस्तों जो Flagship होते हैं उसमें डिस्प्ले कमाल का होता है। और स्नैपड्रैगन का एट जेन टू का यहाँ पर प्रोसेसर दिया गया है, ये अच्छी बात है। बैटरी दोस्तों यहाँ पर है फोर एट ट्वेंटी एम एच की और जो कि सपोर्ट करती है यहाँ पर वन ट्वेंटी वॉट्स को। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर 50 मेगापिक्सल का, 50 मेगापिक्सल का, 50 मेगापिक्सल का, सारे 50 50 50 हैं, 50 से नीचे चाहिए नहीं। उसके बाद दोस्तों जो सेल्फी जो आज पूजा ने ले ली वो यहाँ पर 32 मेगापिक्सल की दी गई है। थ्रॉटलिंग में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक बहुत ज़्यादा हीट अप हो गया था, ये 45 डिग्री से भी आगे चला गया था। तो डिवाइस हीट अप हो रही है, कमाल की हीट अप हो रही है। उसके बाद हम अगर देखें थ्रॉटल तो वही एक पीरियड आ गया था हीटिंग का काफ़ी ज़्यादा। उसके बाद थ्रॉटल देखिए आप, ठीक है हीट भी कर रहा है डिवाइस, थ्रॉटल को इसने कंट्रोल भी रखा है। अभी भी टेस्ट किए हुए 5 मिनट हो गए लेकिन डिवाइस अभी भी पीछे काफ़ी गरम गरम फील हो रहा है। तो ये था थ्रॉटलिंग टेस्ट। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगर हम चल रहे एंतुतु में, तो एंतुतु में स्कोर काफ़ी ज़्यादा आए हैं, 1.2 मिलियन, 1.2 मिलियन से भी ऊपर का स्कोर आया है। स्नैपड्रैगन एट जेन टू का प्रोसेसर दिया गया है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। देखिए हीटअप यहाँ पर भी थोड़ा शो कर रहा, तो डिवाइस हीट हो रही है, ये एक समस्या वाली बात है। गीक बेंच स्कोरिंग की बात करें दोस्तों, हम यहाँ पर टेस्ट कर चुके हैं, कमाल के स्कोर आए हैं, नो मैच, कोई मैच नहीं है यहाँ पर इस नंबर्स का। एंड दोस्तों ऑफ कोर्स है, फिर भी आपको दिखा दूं, वैसे तो ऑफ कोर्स वाली बात है, ऑफ कोर्स आप फोर के यूट्यूब पे प्ले बैक कर सकते हैं। एंड यहाँ पर मैं आपको कोई पिक्चर क्वालिटी भी दिखा देता हूँ।
बात करते हैं मुद्दे की, कैमरा कैसा है दोस्तों, इंडोर आउटडोर। यहाँ पर आपके सामने मैं कहूँगा कि मुझे इसका कलर टोन पसंद आया है। सेल्फी पिक्चर है ये, मुझे कलर पसंद आया है। पीछे पौधे के कलर, मेरी फेस की डिटेलिंग यहाँ पर आप देख सकते हैं। और ये है पोर्ट्रेट, दोनों फोटो यहाँ पर पोर्ट्रेट वाले डिटेलिंग है। पोर्ट्रेट शॉट की भी मैं यहाँ पर तारीफ करना चाहूँगा दोस्तों। अब ये दोनों पिक्चर है रियर साइड से। आप यहाँ पर फ्लावर के कलर देखिए, ट्री देखिए, कलर ये कहीं पर भी नहीं छोड़ रहा है। वीडियोग्राफी जैसे पिक्चर क्वालिटी अच्छी आ रही थी, कलर अच्छे दिखाई दे रहे थे, वैसे ही वीडियोग्राफी में भी कलर पसंद आ रहे हैं। रियर की साइड की वीडियो में, रियर की साइड की वीडियो की वीडियो अच्छी है। यहाँ पर जूमिंग करने में आपको डिटेलिंग भी मिलती है, वो फटता नहीं है पिक्सल, डिटेलिंग भी दिखती है। लेकिन यहाँ पर एक कमी है, कमी किस में है? बाकी यहाँ तक तो सब ठीक था, कमी है यहाँ पर सेल्फी वीडियो। सेल्फी वीडियो में मुझे दम नज़र नहीं आया, ना ही स्किन टोन पसंद आया, ना ही दोस्तों इसका बैकग्राउंड में कोई तरह का ये फोकस कर पा रहा था। तो सेल्फी में आई डोंट लाइक वीडियो में, बाकी पिक्चर तो अच्छी थी। बाकी दोस्तों आपका वीडियो देखने का शुक्रिया, यही था कंप्लीट इस वीडियो में। एंड प्राइसिंग तो मैं आपको बता ही चुका हूँ, स्क्रीन में आपके आई रही होगी। इंडिया में और दुबई में जैसे अवेलेबल होता है उसकी डिटेल मैं आपको दे दूंगा। जनता लाइक बनता, लाल काला क्यों नहीं करते, लाल को काला बनता।